नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का SaudaGhar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, ये है सवाल जवाब का एक सौ अट्ठावनवां एपिसोड, जहां पे लगातार होते हैं आपके सवाल और SaudaGhar के जवाब। आपके मन में भी कोई भी दुविधा है प्रॉपर्टी खरीदने से पहले तो हमें कमेंट में लिख के बताइए, या फिर क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके जरिए आप अपनी समस्या हम तक पहुंचा सकते हैं। कोशिश रहेगी आपकी समस्या का समाधान जल्द से जल्द दिया जाए। इस सवाल जवाब के एपिसोड की शुरुआत करते हैं। इससे पहले आप सभी से गुजारिश रहेगी कि आप अपने चैनल SaudaGhar को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको प्रयास पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, जिससे हमें प्रोत्साहन मिले और आपको लगातार जो है नए नए कंटेंट मिलते रहें। यहाँ पहला सवाल जो हमने लिया है वो है लोकेश लोला जी का। इन्होंने लिखा है, we purchase a flat and have already paid 90% of the amount with the builder receiving the corresponding disbursement. However, the builder is insisting on a 2-year timeline for possession. As stated in the agreement, despite 90% of the work being completed, why is it taking so long to finish the remaining 10%? And how should we approach this considering we are already paying EMI? देखिए लोकेश जी, बड़ा अच्छा सवाल है और इससे एक चीज़ समझनी चाहिए कि जब आप लोग कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं और वहाँ पे आप लोग सीएलपी चूज करते हैं, यानी कि कंस्ट्रक्शन लिंक्ड प्लान, जिसमें आपके प्रोजेक्ट का जितना वर्क प्रोग्रेस होता है उसके हिसाब से जो डिसाइड, डिसाइडेड आपका परसेंटेज है आपके एग्रीमेंट में या फिर जो आपका अलॉटमेंट लेटर दिया गया उसमें वो चीज़ मेंशन रहती है कि इस, इस पेज पे आपसे इतना पैसा ले लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये समझना इंपॉर्टेंट है कि जितना परसेंट पैसा आपसे लिया जा रहा है, this is not directly linked to the percentage of construction completed. यानी जैसे कहा जाता है कि आप जो है एग्रीमेंट के पहले 10% अमाउंट ही पे करिए और एग्रीमेंट होने के बाद 20% के आसपास तक जो है डेवलपर आपसे डिमांड कर लेता है। यानी आपने एग्रीमेंट कंप्लीट किया, उसके 15 दिन के अंदर आपने 20% और दे दिया और एग्रीमेंट के पहले आपने 10% दिया हुआ है, तो इसका मतलब तो ये होना चाहिए कि 30% आपका कंस्ट्रक्शन भी हो चुका है, पर ऐसा नहीं होता है। हो सकता है कि अभी एक्सकेवेशन वर्क ही चालू हुआ हो, यानी वो प्रोजेक्ट का बहुत ही इनिशियल स्टेज है, शायद वो 5% 4% ही वर्क प्रोग्रेस है, लेकिन आपसे उस वर्क प्रोग्रेस के दौरान 30% पैसा लिया जा चुका है। यानी कभी भी आपको ये चीज़ इक्विवेलेंट करके नहीं कंपेयर करना चाहिए कि मैं अपने पॉकेट से जितना पैसा दे रहा हूँ, जितना परसेंट, उतना परसेंट काम भी हो चुका है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ऐसा अगर आप लोगों के मन में है कि कंस्ट्रक्शन लिंक प्लान में इसका मतलब ये होता है कि हमारी जेब से 15% लिया जाएगा तो 15% वर्क प्रोग्रेस हो गया, 20% लिया गया यानी 20% हो गया, फर्दर 20% लिया गया, टोटल 40% आपके पॉकेट से निकल गया, तो 40% जो है आपके कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। नहीं, कंस्ट्रक्शन का वर्क प्रोग्रेस एक अलग चीज़ होती है और आप अपने पॉकेट्स जो पैसा दे रहे हो अलग चीज़ होती है। बस उसमें ये डिसाइडेड होता है आपके एग्रीमेंट में कि आपसे इस इस फेज पे इतना इतना पैसा लिया जाएगा, तो उस फेज पे डेवलपर आपसे उतना डिमांड कर सकता है। तो कभी भी इस चीज़ को आप लोग दोनों को मर्ज करके मत देखिए। अगर कहीं भी आपको पेमेंट प्लान से प्रॉब्लम लग रही है तो आपको डेवलपर से पहले ही बात करना चाहिए। कई बार जो है कई डेवलपर इस पर फ्लेक्सिबल भी होते हैं, कई बार बुलेट पेमेंट का ऑप्शन भी आपको दिया जाता है, जहां पे आप पूरे साल में दो तीन इंस्टॉलमेंट में लमसम पैसा दे सकते हैं, पर ये हर डेवलपर जो है इस इन चीज़ों पे राजी नहीं होता। तो आपको ये सब पहले समझना चाहिए। देखिए, इसीलिए हम लोग हमेशा ये चीज़ कहते हैं कि आप लोग जब प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो बिल्कुल टेम्पटेशन में आके प्रॉपर्टी की डील को डन मत करिए। पहले हर एक चीज़ को समझिए, क्योंकि आप एक बार डील डन कर लेते हैं उसके बाद आप लोगों के मन में समस्याएं उठना चालू होती हैं और फिर आप उसका सोल्यूशन चाहते हैं। एक्चुअली उसका सोल्यूशन लेने के बाद भी वो आपके लिए उतना कारगर नहीं होगा जितना कि प्रॉपर्टी खरीदने से पहले आप उन चीज़ों को पहले समझे और उसके बाद जो चीज़ आपको ठीक लग रही है वहाँ पे अपना पैसा डालिए। क्योंकि एक बार आपने पैसा दे दिया, एग्रीमेंट कर लिया, फिर आप बैकआउट नहीं कर सकते। और अगर आप बैकआउट कर भी सकते हैं तो आपका दस परसेंट एक तो डिडक्ट कर लेता है डेवलपर, उसके बावजूद आपको जो है स्टैम्प ड्यूटी नहीं मिलती, आपको रजिस्ट्रेशन नहीं मिलता है, फिर जीएसटी भी पे हो चुका होता है, तो आपका काफ़ी नुकसान होता है। उसके चक्कर में आप वहाँ से बैकआउट भी नहीं कर पाते हैं। तो पहले समझिए हर एक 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 एक्सपेक्ट को, उसके बाद दीजिए। और हाँ, जहाँ तक रही बात इस वर्क प्रोग्रेस की, जब उसका पूरा का पूरा ढांचा खड़ा हो जाता है तो लोगों को लगता है हाँ काफ़ी तेज़ी से काम हो गया, लेकिन वह एक तरीके से आप समझिए फिफ्टी परसेंट ही काम हुआ है। उसके बाद plastering, painting, plumbing, electricity, tiling, ये सारी चीज़ें, इतना डोर वगैरह जो चीज़ें होती, काफ़ी बारीकियों का काम होता है। और इसमें मान के चलिए कि जितना उस ढांचे को खड़ा करने में जितना समय लगा है, उतना ही समय या उससे थोड़ा ज़्यादा समय इन सब फिनिशिंग वर्क्स में लग जाता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और ये सब चीज़ें पहले समझ के तभी आप एंटर करिए। मन में सोच लेना एंटर करने से पहले, अरे चलो चार ही साल तो लगना है, ये एक अलग बात होती है, लेकिन चार साल बिताना और फिर जो एक्सटेंडेड डेट होता है उनका, जो एग्रीमेंट पे डेट होता है कुछ अलग होता है पाँच छः साल का, फिर पूरे छः साल को बिताना बहुत बड़ी बात होती है। तो इसको पहले ही डे वन पे बुकिंग से पहले, एग्रीमेंट से पहले समझ लीजिए तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और लगातार आप लोगों को कहते हैं कोई भी दुविधा है तो आप उसे क्वेरी कंसर्न फॉर्म लिंक के जरिए हम तक भेजिए। कोशिश रहेगी आपकी समस्या को बताया जाए, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन में बताया, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा समझ पाएँ और अपना मशवरा भी, अपना जो आप लोग जो कुछ फेस करते हैं लगातार कोई भी बाइंग चीज़ों में, उसे कमेंट में भी लिख के बताइए। जिससे क्या होगा, जितने लोग भी ये वीडियो देखेंगे वो लोग कमेंट में भी पढ़ के उनको काफ़ी जानकारी मिलेगी। और आप अगर कुछ अपनी तरफ से कोई जानकारी लेते हैं, कुछ पढ़ते हैं, तो लोगों तक जरूर पहुंचाएं। और एक अच्छा माध्यम हो सकता है आप लोग कमेंट में लिखें, क्योंकि हज़ारों लोग वहाँ पे वीडियो देखने आएंगे, वो आपके कमेंट्स भी पढ़ेंगे तो उनका भी ज्ञानवर्धन होगा।
आगे चलते हैं, अगला सवाल है, प्रतीक एस जी ने लिखा है, sir what is HDH reservation? देखिए, HDH Reservation जब आपको डीपी प्लान पे दिखते हैं या फिर किसी भी प्रोजेक्ट के आसपास दिखते हैं तो उसके दो मायने होते हैं। एक एच डी एच तो होता है हाई डेंसिटी हाउसिंग, यानी कि वहाँ पे ज़्यादा डेंस पॉपुलेशन में प्रॉपर्टीज़ बनाई जा सकती हैं। अमूमन जितने भी जो एक तरीके से आपके एक एकड़ में मान लीजिए डेढ़ सौ फ्लैट बन रहे हैं एवरेज, तो हो सकता है वहाँ दो सौ फ्लैट भी बनाए जा सकते हैं। ये एक चीज़ हो गई। और दूसरा एच डी एच का मतलब होता है हाउस फॉर डिसहाउस्ड, यानी ऐसा जो है डीपी प्लान में आप अक्सर देखते होंगे और हमने कई रिव्यू वीडियोस में भी इन चीज़ों का जिक्र किया हुआ है कि जो स्लम में रह रहे हैं लोग या फिर जिनके पास अपना खुद का घर नहीं है, उन लोगों को घर मुहैया कराने के लिए सरकार जो है ऐसे लैंड पार्सल को रिजर्व रखती है कि वहाँ पे वो कुछ अपार्टमेंट्स बनाएगी, कुछ इस तरह का कंस्ट्रक्शन करेगी जहाँ पे उनको सेटल किया जा सके। यानी जिनके पास घर नहीं है उनको वहाँ पे जो है एक तरीके से स्थापित किया जाएगा, परमानेंटली उनको वो घर अलॉट किया जाएगा। या फिर कई बार जब गवर्नमेंट लैंड एक्वायर करती है, रोड वाइड करती है और उसमें मान लीजिए स्लम का एरिया और कुछ ऐसे लोगों का हिस्सा जा रहा है जहाँ पे उनका उतना ही लैंड पार्सल है जहाँ पे वो घर बना के रह रहे हैं, तो ऐसे लोगों को भी घर वहाँ पे ऐसे रिजर्व लोकेशन पे मुहैया कराया जाता है। तो एच डी एच यानी कि हाउसिंग फॉर डिसहाउस्ड, और एच डी एच का एक मीनिंग जैसे हमने पहले बताया, हाई डेंसिटी हाउसिंग। आगे चलते हैं, कुलदीप कदम जी हैं, इन्होंने लिखा है 1453 units in a 5 acre property, is there a risk of congestion और ओवरक्राउडिंग इन द एरिया? देखिए बिल्कुल, अगर पाँच एकड़ में साढ़े चौदह सौ अपार्टमेंट यानी कि टेनेमेंट्स रहने वाले हैं, चौदह सौ पचास फैमिलीज रहने वाली हैं, तो ये काफ़ी डेंस जो है माना जाता है। ये अमूमन ऐसे प्रोजेक्ट्स में होता है जहाँ पे छोटे अपार्टमेंट बनाए जा रहे हों। कई बार माढ़ा की स्कीम में ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना वाले प्रोजेक्ट्स में आपको देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो घर बनाए जाते हैं वो अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और ये ऐसे लोगों के लिए बनाए जाते हैं जो इकोनॉमिकली वीकर हैं। यानी मान लीजिए कोई बड़ी स्कीम हो रही है, वहाँ पे ज़्यादा लोन लेना है, ज़्यादा ओन कॉन्ट्रीब्यूशन देना है, तो हर किसी के बस की बात नहीं है कि वो इतना ओन कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकें या उनकी इतनी एलिजिबिलिटी हो कि वो लोन ले सकें। तो अगर वो लोन ले ही नहीं सकते तो उनको घर कहाँ मिलेगा? इसके लिए जो है कहीं ना कहीं ये स्कीम बनाई जाती है जहाँ पे जो है छोटे साइज़ के अपार्टमेंट होते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा ओवर क्राउडेड हो सकता है, लेकिन आपको यहाँ पे यह भी समझना होगा कि जो लोग घर खरीद ही नहीं सकते हैं, ऑर्गेनाइज सेटअप में रह ही नहीं सकते हैं, बेसिक कम्युनिटी उनको मिल ही नहीं सकती है, कम से कम उनको ये चीज़ें मुहैया कराई जाती हैं। तो उनके लिए कहीं ना कहीं एक पायदान जो है और आगे बढ़ते हैं और ज़्यादा अच्छे तरीके से वो सोसाइटी में जो है जैसे बाकी चीज़ें चल रही हैं उसी पेस में वो उसी दौड़ में वो हिस्सा ले सकते हैं, उनके लिए चीज़ें होती हैं। अगर यहाँ पे प्रॉपर एम्यूनिटीज़ वगैरह मैनेज किए जाएँ, प्रॉपर जो है अगर आप समझिए कि ज़्यादा फैमिलीज़ रहने वाली है तो उसी हिसाब से अगर नंबर ऑफ़ लिफ्ट भी दिए जा रहे हैं तो कोई समस्याएँ नहीं होती हैं, क्योंकि लगातार जो है लोग उससे यूज टू भी हो जाते हैं। लेकिन अगर नंबर ऑफ अपार्टमेंट बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे लिफ्ट कम है तो कहीं ना कहीं समस्याएँ ज़रूर हो जाती हैं, क्योंकि देखिए छोटे अगर सेटअप है, छोटा अपार्टमेंट है तो ऐसा नहीं है कि फैमिली छोटी ही रहने वाली है। वहाँ पे जिनकी फैमिलीज़ में मान लीजिए चार से पाँच लोग हैं वो भी रह सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि वो सिंगल पर्सन भी वहाँ पे रहे।
तो अगर आप देखेंगे तो हर फैमिली का अगर आप एवरेज निकालेंगे साढ़े चौदह सौ, पंद्रह सौ फ्लैट हैं और चार चार लोग अगर रह रहे हैं बच्चों को मिला के, तो लगभग समझिए कि छः हज़ार लोग वहाँ पे रहेंगे। तो उस हिसाब से उस पाँच एकड़ के लैंड पार्सल पे काफ़ी ज़्यादा आबादी होती है। लेकिन जैसा हमने आपको कहा कि अगर मैनेज प्रॉपर किया जाता है, उस तरीके की अम्यूनिटीज़ दी जाती हैं, एग्जिट एंट्री प्लस लिफ्ट की संख्या है, तो कोई दिक्कत नहीं आती है। प्लस यह भी समझना होगा कि ऐसे लोगों के लिए जिनको कि घर सोसाइटीज़ में मिल ही नहीं सकता, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते, उनके लिए तो काफ़ी अच्छी बात है। आगे चलते हैं, अगला सवाल है शुभम स्वामी जी ने लिखा है, pros and cons of buying a home in large project और township with extensive amenities versus smaller project and limited amenities. देखिए, इस पे हमने शायद कई बार जो है सवाल जवाब में भी पीछे जो है जिक्र किया हुआ है। ये पर्सनल चॉइस होता है और कहीं ना कहीं इसमें एक दो चीज़ें ध्यान देनी चाहिए। जब आप किसी बड़े प्रोजेक्ट में जाते हैं, किसी टाउनशिप में जाते हैं, तो टाउनशिप का मतलब ये तो नहीं होता है कि आपका पूरा 400 एकड़ का है, 500 एकड़ का टाउनशिप है, 200 एकड़ का टाउनशिप है, तो पूरा एक प्रोजेक्ट होता है। उसमें छोटे-छोटे कई प्रोजेक्ट बनाए जाते हैं, यानी कि 8-10 एकड़ के एक-एक सेगमेंट्स होते हैं, उनको मिला के पूरा टाउनशिप बनता है। लेकिन आपकी बात ये बिल्कुल सही है कि कई बार लोग ये सोचते हैं कि यार यहाँ पे 10 एकड़ के वाले प्रॉपर्टी पे मैं लूँ, चाहे वो टाउनशिप के अंदर का सेगमेंट हो या फिर कोई इंडिविजुअल प्रोजेक्ट हो, या फिर मैं वहाँ से निकल के किसी छोटे प्रोजेक्ट में 2 एकड़, 3 एकड़, 1 एकड़ के प्रोजेक्ट में लूँ, जहाँ पे अपेक्षाकृत जो है फ्लैट के कॉस्ट थोड़े कम होते हैं। देखिए, यहाँ पे ये चीज़ समझना है कि एक तो आ, आपके घर में कितने लोग हैं और उसमें बच्चे कितने हैं, क्योंकि एमिनिटीज़ जो ज़्यादा यूज होंगी, जैसे स्विमिंग पूल आप ले लीजिए, चिल्ड्रंस प्ले एरिया ले लीजिए, सैंड पिट ले लीजिए, आपके गार्डन एरिया ले लीजिए, वो ज़्यादातर जो है आपके बच्चे वो ज, वो यूज करने वाले हैं और वहाँ पे जितने लोग भी रहने वाले हैं वो आपस में बच्चे मिलते भी हैं, एक दूसरे का जो है कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस भी शेयर होता है, अच्छी दोस्ती बनती है। इसकी वजह से लोग थोड़े बड़े साइज के प्रोजेक्ट में जाना चाहते हैं, जिससे कि उनके बच्चों में थोड़े और भी गुण जो है विकसित हो सके अगर उनके पास उतना पैसा है। कहीं ना कहीं यह भी चीज़ जो है ध्यान देनी होती है कि आपके पास जितना चीनी होगा उतना ही मीठा आप कर सकते हैं अपनी चाय को या फिर अपने शरबत को। तो अगर आपके पास पैसा है और आपके घर में बच्चे भी हैं तो कहीं ना कहीं बड़े साइज़ के प्रोजेक्ट्स में जाना आपके लिए ज़्यादा हितकारी हो सकता है। लेकिन वहीं अगर आप दूसरी साइड में देखें कि आपके पास अगर मान लीजिए आपके बच्चे बड़े हो चुके हैं और आपको ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना है, उसके बाद ज़्यादा मेंटेनेंस भी आपको देना नहीं है, तो फिर जो छोटे साइज़ के अपार्टमेंट हैं या कहीं छोटे साइज़ के अपार्टमेंट नहीं, जो छोटे साइज़ के प्रोजेक्ट्स हैं वो अच्छे हो सकते हैं। इसके साथ साथ देखिए, छोटे प्रोजेक्ट होने से सिर्फ जो है प्राइस कम नहीं हो जाता है। अगर वो कहीं किसी प्राइम लोकेशन में है और प्रोजेक्ट भले ही छोटा हो तो भी उसके कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये लोकेशन टू लोकेशन भी वेरी करता है, लेकिन ये कहीं ना कहीं क्राइटेरिया ज़्यादा अच्छा है कि क्या जो एमिनिटीज़ वाले प्रोजेक्ट आप ले रहे हैं वो उसको यूज करने के लिए आपके घर में लोग हैं, अगर हैं तो बिल्कुल आपके लिए अच्छा है, अगर नहीं है तो फिर आप दूसरे जो ऑप्शन है उसको भी एक्सप्लोर करने चाहिए और आप उसको ले भी सकते हैं। इसके साथ साथ जैसा हमने आपको बताया कि प्रॉपर्टी खरीदने से पहले बाकी चीज़ों को भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए, वहाँ का मेंटेनेंस क्या हो सकता है इसको पहले से ही डिस्कस कर लीजिए। क्या आप उसे लॉन्ग टर्म में अफोर्ड कर सकते हैं, क्या आपके पास उतना ही रिकरिंग इनकम आ रहा है, उसके आधार पे भी आपको डिसीजन लेना चाहिए। आगे चलते हैं, अंकुर निकम जी हैं, इन्होंने लिखा है who can verify RERA project documents, can you provide guidance. देखिए अंकुर जी, पहली चीज़ जो रेरा पे आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोडेड हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी अथॉरिटीज़ के द्वारा सैंक्शन डॉक्यूमेंट है। जैसे आप टाइटल सर्च ले लीजिए, उसे लॉयर ही प्रोवाइड करता है कि 30 साल की, 40 साल की उस पूरे प्रोजेक्ट की क्या हिस्ट्री है, उसमें सारी चीज़ें लिखी होती हैं उस टाइटल रिपोर्ट में। उसके साथ साथ अगर आप सीसी देख रहे हैं, कमेंसमेंट सर्टिफिकेट, तो वो कॉर्पोरेशन इशू कर रही है। अगर पीएमआरडीए में है तो पीएमआरडीए इशू कर रही है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे कि जो आपका लेआउट सैंक्शन किया जा रहा है वो भी जो है अथॉरिटीज़ यानी कि पीएमसी और कॉर्पोरेशन आपकी जो है, जो चाहे पीसीएमसी हो, पीएमसी हो या पीएमआरडीए हो, वो दे रही है। तो ये ऑलरेडी सैंक्शन डॉक्यूमेंट है, लेकिन यहाँ पे आपको खुद से पढ़ना होगा। ये डॉक्यूमेंट्स आपको जाके कहीं ना कहीं सर्च टाइटल आपको पढ़ना चाहिए कि किसकी लैंड पार्सल थी, किसने लिया, कौन डेवलप कर रहा है, किस किस तरीके से चीज़ें होने वाली हैं, एग्जैक्ट और रियल लैंड पार्सल कितना है, आपको कितना बताया गया है, आपका प्रोफार्मा एग्रीमेंट जो उसमें अटैच्ड है, किस तरीके के एग्रीमेंट, एग्रीमेंट में टर्म्स रहेंगे, ये सब चीज़ें आपको समझनी है सबसे पहले। तो कहीं ना कहीं हमें जो है इन चीज़ों को पढ़ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप सारे डॉक्यूमेंट की बजाय कि आप सारे डॉक्यूमेंट लेके किसी लॉयर के पास जाएं। देखिए लॉयर के पास आपको तब जाना है, मान लीजिए प्रोजेक्ट में लिटिगेशन है और आपको वो चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही जो उसमें केस नंबर वगैरह दे दिया गया है, उसे सर्च करने के बाद भी आप उससे सेटिस्फाई नहीं है, फिर आपको उस केस से रिलेटेड जो है लॉयर से संपर्क करना चाहिए, लीगल एडवाइस आपको लेनी चाहिए कि भाई ये केस है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं या पास्ट में इस जैसे केस में क्या हुआ है, उसके आधार पे उसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी। लेकिन मोटे तौर पे जो आप वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं एक जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने इशू किया हुआ है। अगर उन्होंने इशू किया हुआ है तो उसमें उस डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उस डॉक्यूमेंट में जो चीज़ें हैं वो आपको समझना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप वहाँ पे जाके एक स्टेक होल्डर बनने वाले हैं, आप एक बायर हैं वहाँ पे, आप वहाँ पे कुछ खरीद रहे हैं, अपना पैसा लगा रहे हैं, तो उसके बारे में पूरी जानकारी रखना इंपॉर्टेंट है। और रही बात कि अगर कहीं कोई दिक्कत आ रही है बेसिक चीज़ों को अंडरस्टैंडिंग में, समझने में, पढ़ने में, तो उसके लिए लगातार जैसा हम लोग कहते हैं कि आप अपनी समस्याएं हमें क्वेरी कंसर्न फॉर्म के जरिए या फिर कमेंट में लिख के बताएं। कोशिश रहेगा आपके सवाल का जवाब सवाल जवाब में दिया जाए या फिर उस पर डेडिकेटेड वीडियो बनाया जाए और आप उसे इन पर्सन भी आके डिस्कस कर सकते हैं। आशा करते साथियों आप सभी को saudaghar का प्रयास पसंद आ रहा होगा। अपने सवाल हमें भेजें, अपना कोई फीडबैक है उसे भी ज़रूर भेजें और अपना प्रोत्साहन लगातार saudaghar पे बनाए रखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको जानकारी मिले और हमें मिले आपका प्रोत्साहन। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।